चरण एक, पहली बार आने वाले सभी ग्राहकों के लिए इस बात का ध्यान रखिए कि ग्राहक ने आपके वरिष्ठ विशेषज्ञ से मिलकर अपना अवलोकन करवा लिया है। चरण दो, मशीन में पाउडर के बहाव और खींचने का दबाव जांचिए। चरण तीन, मालिश के लिए आवश्यक सामग्रियों को ट्रॉली में इकट्ठा कीजिए। तौलिया, hairband, eye pads, micropore, astringent, scrub, रुई के बॉल्स, पानी, फेस मास्क, मॉइस्चराइजर, औषधीय क्रीम। चरण चार, एप्रन पहनिए, कैप और मास्क लगाइए। चरण पाँच, उपचार शैया पर ग्राहक को आराम से लिटाइए। चरण छह, ग्राहक की छाती और कंधों को तौलिए से ढक दीजिए। चरण सात, हेयरबैंड से उसके बालों को बांधिए। चरण आठ, ग्राहक की आँखों पर आई पैड्स रखिए और इन्हें माइक्रोपोर से चिपकाइए। चरण नौ, ग्राहक की त्वचा को एस्ट्रिंजेंट से साफ कीजिए। चरण दस, ग्राहक के चेहरे को स्क्रब से साफ कीजिए। चरण ग्यारह, एक साफ तौलिए से चेहरे को हल्के से पोंछिए। चरण बारह, वरिष्ठ विशेषज्ञ को बताइए कि ग्राहक प्रक्रिया के लिए तैयार है। चरण तेरह, मशीन चालू कीजिए और वरिष्ठ विशेषज्ञ के निर्देशानुसार टाइमर सेट कीजिए। चरण चौदह, ग्राहक को आरामदायक स्थिति में लाइए और त्वचा को खींचते हुए वरिष्ठ विशेषज्ञ की सहायता कीजिए। चरण पंद्रह, घड़ी की उल्टी दिशा में त्वचा को छोटे-छोटे भागों में खींचते जाइए। चरण सोलह, जब टाइमर बजने लगे तो मशीन को बंद कर दीजिए। चरण सत्रह, ग्राहक के चेहरे को गीले तौलिए से पोंछिए। चरण अठारह, आई पैड्स निकालिए और रुई के बॉल से आँखों को साफ कीजिए।
चरण 19 फेस पैक ब्रश की सहायता से फेस पैक की पतली परत लगाइए। चरण 20 10 मिनट तक इंतजार कीजिए और फिर जांचिए कि फेस पैक सूखा है या नहीं। चरण 21 गुनगुने पानी और रुई के बॉल्स की सहायता से सूखा पैक हटाइए। चरण 22 त्वचा में किसी भी सूखेपन या लाल धब्बों के होने की जांच कीजिए। चरण 23 ऐसी जगहों पर वरिष्ठ विशेषज्ञ के निर्देशानुसार औषधीय क्रीम लगाइए। चरण 24 ग्राहक के पूरे चेहरे पर उचित एसपीएफ वाली सनस्क्रीन क्रीम लगाइए। चरण 25 तौलिया और हेयर बैंड हटाइए। चरण 26 ग्राहक से कहिए कि वो अपने कपड़े बदल सकते हैं। चरण 27 कैप, मास्क और चादर निकालिए और उन्हें कूड़ेदान में फेंक दीजिए। चरण 28 एप्रन निकालकर टांग दीजिए। चरण 29 उपचार शैया पर से पुरानी चादर हटाकर नई डिस्पोजेबल चादर बिछाइए। चरण 30 कमरे में एयर फ्रेशनर स्प्रे कीजिए। चरण 31 प्रक्रिया के बाद के निर्देश ग्राहक को सौंपिए और इन्हें समझाइए। चरण 32 ग्राहक को अगले सत्र के समय के प्रारूप की जानकारी दीजिए। चरण 33 अगले अपॉइंटमेंट का समय तुरंत तय कीजिए या अपॉइंटमेंट डायरी में एक रिमाइंडर लिखिए। चरण 34 रकम लीजिए और रसीद सौंपिए। चरण 35 ग्राहक को धन्यवाद दीजिए।